अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, मैं Ruksana Amin, teacher UPS ARAMPORA। आज मैं आप लोगों को पढ़ाने जा रही हूँ क्लास सिक्स को where do all the teachers go, जो एक पोइम है जिसको हम नज़म कहते हैं, जो लिखी है पीटर डिक्सन ने। इस पोइम में क्या है कि जो ये पीटर डिक्सन है वो कहता है कि एक बच्चे के लिए उसका टीचर जो है वो क्या है, वो अपने टीचर के बारे में क्या सोचता है, उसकी क्या इमेज होती है एक टीचर के बारे में। For a little child a teacher is special. It is difficult for a small child to think of his or her teacher as an ordinary person. इसमें ये पीटर डिक्सन यही कहता है कि एक बच्चा जो है वो अपने टीचर के लिए एक ख़ास आदमी होता है, ख़ास इंसान होता है। एक बच्चे के लिए ये बहुत मुश्किल है ये सोचना कि उसका टीचर जो है वो कोई आम आदमी है। जैसे अब हम पढ़ेंगे where do all the teachers go when it's four o'clock. सारे टीचर्स कहाँ जाते हैं जब चार बजते हैं, जब शाम के चार बजते हैं। Do they live in houses and do they wash their socks. क्या वो भी अपने घरों में जाते हैं जैसे हम जाते हैं? क्या वो भी अपने कपड़े धोते हैं, अपने मोज़े जो है वो धोते हैं? Do they wear pyjamas and do they watch TV. क्या वो भी हमारी तरह घर के कपड़े पायजामा पहनते हैं जैसे हम पहनते हैं पायजामा घर में? क्या वो भी टीवी देखते हैं? And do they pick their noses the same as you and me. क्या वो भी अपनी नाक में उंगलियां डालते हैं जैसे हम, मैं और, जैसे हम और, आ, मैं और आप, हम आ, अपनी नाक में उंगलियां डा, डालते हैं और अपनी नाक साफ करते हैं। ये यही कहता है कि एक बच्चा जो है वो यही सोचता है कि हमारा टीचर जो है वो क्या करता है, अपनी वो वो भी क्या हमारी तरह एक आम आदमी है। Do they live with other people, have they mums and dads. क्या वो भी हमारी तरह किसी फैमिली में रहते हैं? क्या उनके भी माँ और बाप होते हैं? And were they ever children and were they ever bad. जब वो छोटे थे क्या वो भी बुरे थे? क्या वो भी हमारी तरह गलतियाँ करते थे? Did they ever never spell right. क्या उन्होंने अपने बचपन में कभी गलत नहीं लिखा? Did they ever make mistakes. क्या कब उन्होंने अपने बचपन में कभी कोई गलती नहीं की, जैसे आजकल जैसे हम करते हैं अपनी क्लास में, जैसे हम गलत लिखते हैं फिर उसको मिटाते हैं, जैसे हम कुछ गलतियां करते हैं, शोर करते हैं, क्या उन्होंने अपने बचपन में कभी नहीं की है वो? Were they punished in the corner if they pinched the chocolate flakes. क्या उनको भी वैसे ही खड़ा किया जाता था अपने बचपन में जब वो किसी के किसी के बैग में से कुछ चॉकलेट या कुछ टॉफ़ी चुराते थे? क्या उनको भी हमारी तरह कॉर्नर में खड़ा किया जाता था और को और उनको पनिशमेंट दी जाती थी?
Did they ever lose their hymn books? क्या वो भी किसी के ये जो गाने जो है वो चुराते थे, जैसे कोई गाता है फिर वो भी उसकी नकल करते थे, क्या वो भी वैसे ही करते थे जैसे हम करते हैं? Did they ever leave their greens? क्या वो भी हमारी तरह, जैसे हम हमें कोई सब्ज़ी पसंद नहीं होती है, हम उसको ऐसे ही फेंकते हैं, हम नहीं खाते हैं, क्या वो भी अपने बचपन में वैसे ही करते थे जब वो स्कूल जाते थे? Did they scribble on the desk tops? क्या वो भी इस पे डेस्क टॉप्स के ऊपर लिखते थे? क्या वो भी उसके ऊपर निशान बनाते थे जैसे हम बनाते हैं? Did they wear old dirty jeans? क्या वो भी घर में पुराने कपड़े पहनते हैं जैसे पहनते थे अपने टाइम पे, जैसे हम पहनते हैं? I will follow one back home today. आज मैं एक टीचर के पीछे उसके घर जाऊंगा। I will find out what they do. आज मैं ये पता करूँगा कि वो टीचर जो है वो क्या करते हैं अपने घरों में। Then I will put it in a poem that they can read to you. तो मैं उसे एक पोइम में, एक नज़म में लिखूँगा जो आपका टीचर आपको पढ़ा के पढ़ाएगा, जो आपको वो पढ़ा के सुनाएगा कि वो क्या करते हैं अपने घरों में। तो इस नज़म में क्या होता है, जो पीटर डिक्सन है वो हमें यही कहता है, जो हमारे टीचर्स हैं वो एक बच्चे के लिए बहुत ख़ास होते हैं, वो उनके लिए बहुत स्पेशल होते हैं। तो वही यही सोचते हैं क्या हमारे जो टीचर्स हैं वो भी हमारी तरह एक आम आदमी होते हैं, हमारी तरह आम हमारी तरह घरों में रहते हैं, क्या उनके भी माँ बाप वो घर के काम करते हैं, टीवी देखते हैं, बच्चों के साथ खेलते हैं, क्या वो भी वैसा ही करते हैं? वो उनको ये हो पता, ये उनको उनके दिमाग में ये होता है कि जो हमारा टीचर है वो बहुत स्पेशल होता है, वो बड़े बड़े घरों में रहता है। इसलिए इस बच इसमें क्या होता है, एक बच्चे को ये क्यूरियासिटी रहती है कि हम मेरा जो टीचर है वो कैसा है। तो इसका इस पोइम में हमें जो मॉरल है वो यही है कि एक टीचर जो है वो अपने बच्चे के लिए एक ऐसा होना चाहिए कि उसके उसके लिए एक आइडल होता है। इसलिए टीचर्स को ऐसा होना चाहिए, अपने बच्चों के साथ ऐसा पेश आना चाहिए कि वो जो बच्चा है वो उसके फुट स्टेप्स पे, उसके फुट स्टेप्स फॉलो करता है। तो एक अच्छे टीचर जो है वो बहुत ही अच्छा होना चाहिए, वो केयरिंग होना चाहिए, वो बहुत ही लविंग होना चाहिए, उसका बिहेवियर अच्छा होना चाहिए, ताकि जो बच्चा है वो वही करता है जो उसका टीचर कहता है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसके जो क्वेश्चन आंसर्स है वो करवाऊंगी। Thank you so much.